गुजराती धाम धनी मंच पर विराजमान पूज्यपाद स्वामी जी तथा विद्वतगण एवं आप सभी सुंदर साथ जी के श्री चरणों में मेरा प्रेम Pranam Ji Pranam Ji. आज का मेरा विषय है रहनी। तो रहनी क्या है और वर्तमान समय में हमारी रहनी कैसी है? और जो अपने आप को परम धाम की ब्रह्म सृष्टि मानते हैं उनकी रहनी कैसी होनी चाहिए, इसके विषय में आज हम जानेंगे। सबसे पहले तो रहनी के विषय में जानते हैं। रहनी का तात्पर्य श्रेष्ठ आचरण से है। रहनी मानव का वह भूषण है जिसके कारण वह शरीर वह शरीर के नष्ट हो जाने के बाद भी दुनिया युगों युगों तक उसके यश का गुणगान करती है। हीरे मोती के आभूषण तो केवल थोड़े समय के लिए होते हैं और कुछ समय बाद नष्ट हो जाते हैं, परंतु रहनी मनुष्य की ऐसी अमूल्य संपदा है जिसके कारण वह मनुष्य में सर्वश्रेष्ठ स्थान हासिल कर सकता है। छोटा क्यामतनामा में कहा गया है, कदी कहनी कहूँ मुख से, बिन रहनी ना होवे काम, रहनी रूह पहुँचा वही कहनी लग रही चाम। आज हम रहने के विषय में केवल ऊंची ऊंची बातें ही करते रहते हैं, परंतु उस आचरण का हम स्वयं ही पालन नहीं करते हैं और व्यवहार में नहीं लाते हैं, तो हमें इससे क्या लाभ होगा? जिस प्रकार एक नेता मंच पर बड़ी-बड़ी बातें तो करता है लेकिन करता कुछ नहीं है, ठीक वैसे ही आज हम Tartam-Vani के ज्ञान के प्रकाश में रहने के विषय के विषय में जानने के बाद भी सिर्फ ऊंची ऊंची बातें ही करते रहे, उसे व्यवहार में नहीं लाए, तो हम भी उस नेता के जैसे ही हैं। और बिना रहने के ना तो हमारी आत्मा कभी धनी का सुख ले सकती है, ना ही इस दुनिया में कभी शांति पा सकती है। इसलिए हमें अपनी रहनी श्रेष्ठ बनानी चाहिए ताकि हमारा मनुष्य जीवन सार्थक हो। खिलवत की वाणी कहती है, अब समय आया रहने का, रूह फैल को चाहे, जो होवे असल अर्श की, सो फैल लिहाल दिखावे। अब रहने का समय आ गया है। एक तो होती है कथनी, दूसरी करनी और तीसरी रहनी। कथनी का संबंध सिर्फ मुख से है और करने का संबंध अपने आचरण को सुधारने से है। हमें इन दोनों को छोड़ के अपने श्रेष्ठ आचरण को अपनाने की आवश्यकता है और इसे ही पूर्ण रूप से रहनी में आना कहते हैं। और जो परम धाम की ब्रह्म सृष्टि होगी वो कथनी और करनी छोड़ के रहनी में आ जाएगी। इसलिए आज जो भी अपने आप को परम धाम की ब्रह्म सृष्टि मानते हैं उन्हें रहनी में आ जाना चाहिए।
और यदि हमने रहनी में पग रख ही दिया है तो फिर हमें पीछे मुड़ के नहीं देखना चाहिए। किरंतन की वाणी में कहा गया है, श्री महामती कहे पीछे ना देखिए, नहीं किसी की परवाह, एक धाम हृदय में लेके उड़ाए दे अरवाह। श्री महामती जी कहते हैं, हे सुंदर साथ जी, आप रहनी के मार्ग पर चल रहे हो, अर्थात कि जागने के मार्ग पर चल रहे हो, पीछे मुड़ के ना देखिए, अर्थात कि अपने आप को संसारिक कार्य में मत फंसाइए। चितवनी द्वारा अपने हृदय में प्रेम भरकर, राज्य को बसाकर अपनी आत्मा को राज्य पर न्योछावर कर देना चाहिए। सुंदर साथ जी, अंतिम में मैं इतना ही कहना चाहूंगी, ये सुख देव ब्रह्म सृष्ट को तो मैं अंगना नार। जब हम परम धाम के सुखों को स्वयं लेंगे तथा दूसरों को भी देंगे तो ही हम ब्रह्म सृष्टि हैं। और ये सार्थक तभी होगा जब हम अपने आप को चितवनी में डुबोएंगे, और चितवनी ही ऐसा मार्ग है जिस पे चल के हम उस शाश्वत सुख को प्राप्त कर सकते हैं और दूसरों को भी करा सकते हैं। और परम धाम की ब्रह्म सृष्टियों की वास्तविक रहनी ही यही होती है कि वह एकमात्र अपने धाम हृदय में पूर्ण ब्रह्म सच्चिदानंद पार ब्रह्म को ही बसाती है और दुनिया की किसी भी चीज को नहीं बसाती है। अब हमें अपनी रहनी कैसी बनानी है, ये हमारे स्वयं के हाथ में है।